नमस्कार दोस्तों सौगत है है आपको हमारे Youtube channel में जिसका नाम है देसी ओइप YouTube चैनल आज बात करेंगे मौनिय वबस्या 28きた के बारे में तो देख तो मौनिय वबस्या तonya 11 में कव है ? तो मौनिय वबस्या जो चार फरवरी को पढ़ने जा रही है, मोनीय मवस्या जाने कब से कब है, उस सो मवद्रत और क्या है, क्या है इसका महन तो दोस्ते मोनीय मवस्य दोया गुनिश में कि मतावित मात का महिना चल रहा है और इसी मात महीले में आने वाली या मौनी वावस्या कहलाती है कहा जाता है कि इस मौनी वावस्या पर पवित संगम और नदियों में देउताओं का नवास होता है यही कारण है कि इस दिन पवित और पावन नदिया में इस्टनान का खास मेदव है खासतोर में गंगाजी इसनान का चूकी इन दनों परिया गराज में कुमका मेला भी चल रहा है हिलाजा संगम में साही इसनान भी मौनी अमवस्या पर होनी जा रहा है इसमें आस्ता की डुपकी लगाने के लिए लाखों लोग पहुंच रहा है कहते हैं कि हिंदू धर महines के कारतिक महिने के समानी पुंड मह τις सामानच महीना माना जाता है क्योंकि इस महिने में दान धर्म और दया रचना का अलग ही मेहत्व होता है यह कारण है कि मौनी तर भी बहुत ही खास माना जाता है आईजे आपको बताते हैं कि मौनिय मवस्या कब है इसका महुरत कब से कब तक रहेगा और मौनिय मवस्या का मैद्व क्या है दोस्तों बात करते हैं मौनिय मवस्या कब है तो माल महीने की मौनिय मवस्या चार फरवरी को है चुके इस दिन सौमबार है और ये सौमंतिय चनान जारा है ये दिन गंगा में इसनान करना। बावती महद्व और लोग भारी तादात में हरी द्वार जैसे गयाजी प्रियाग राज बाराण सी गंगा सागर जैसे पवित इस्तानों पर पहुँच कर रिष्णान करते हैं कब से कब तक रहेगा मौनिय मवस्या का महुरत तो मौनिय मवस्या 2019 में चार फरवरी को है जो की रवी बार को आदी रातरी से सुरू हो जाएगी और सौंबार को दिन भार आमवस्या का स्वा महुरत जिसके बाद सौंबार आदी रात के बाद से ही आमवस्या संपन हो मौनी मवस्या 2019 का जाने महत्व क्या है तो यू तो इंदु धर्म में हरा मवस्या को बहुत ही खास महत्व होता है लेकिन महार महिने में होने वाली मौनी मवस्या का तो महत्वी निराला है वही अगर ये मवस्या सौंबार के दिन हो तो इसका महत्व कई गुना भड़ जाता है वही अगर महत्व अनन्द गुना हो जाता है और इस बार कुछ ऐसा ही हो रहा है दरासल मौनी मवस्या इस बार सौंबार यानि चार फरवरी को है तो वही इस बार प्रियाग राज में केल रहा है इसलाजा, मौनочку की रवस्या का मेल रहा है, महिद्व इस बार अनन्त हो गया है चुंकि मौनि भूस्या पर धान का बहुत ही मेलुट होता है, इस दिन पवित्र नदिया या संगा मेशनान के बाद अपनी चानुसार अनवस्तर दन दान गो भूमी और शोन दान में दिया ज़सकता है तो दोस्तों आसा करते हैं कि वीडियो में बताई के जान कारी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें जेर करें रमाध में को सब्सक्राइब करें तक के लिए नमस्कार दोस्तों